हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मृणाल सर के द्वारा एक आर्टिकल पब्लिश किया गया था द हिंदू में। आ, वो जो आर्टिकल था उसका हेडिंग था COVID nineteen a mixed blessing for Indian capitalism. तो बहुत ही अच्छा टॉपिक था। इसमें हम जानेंगे कि कैपिटलिज्म क्या होता है और इंडिया के लिए अभी क्या अपॉर्चुनिटीज़ है इंडियन कैपिटलिज्म के कंटेक्स्ट की अगर हम बात करें और क्या कुछ चैलेंजेस हो सकते हैं उस पर बात करेंगे। बहुत अच्छा आर्टिकल है, चलिए जल्दी से डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो समझते हैं कि ये कैपिटलिज्म क्या होता है। देखिए, कैपिटलिज्म क्या है, ये एक इकोनॉमिक सिस्टम है। तो just like other economic system like socialism या फिर मिक्स्ड इकोनॉमी, ये भी एक इकोनॉमिक सिस्टम है। तो ये कैसा इकोनॉमिक सिस्टम है? ये एक ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम है जहाँ पर प्राइसेस, प्रोडक्शन और इकोनॉमिक एक्टिविटी कौन डिटरमाइन करेगा? ये डिटरमाइन करेगा मार्केट। ठीक है जी। That means कि किसी वस्तु की प्राइस कितनी होनी चाहिए ये कौन निर्धारित करेगा? मार्केट। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि डिमांड एंड सप्लाई जो है वो यहाँ पे रोल प्ले करेगा। That means कि अब देखिए, सिंपल लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है? सिंपल लॉ ऑफ डिमांड ये कहता है कि किसी भी वस्तु की अगर डिमांड ज़्यादा की जाती है और उसके पैरेलली सप्लाई जो है वो कम आपको देखने को मिलती है, तो उस कंटेक्स्ट में क्या होगा, उसके प्राइसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। तो इस तरीके से प्राइसेस जो है कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम में कौन डिटरमाइन करेगा? Market through demand and supply. Production कितना करना है और किस चीज़ का करना है ये कौन डिटरमाइन करेगा? अगेन मार्केट। ठीक है, तो कितना करना है, स्वाभाविक सी बात है जितना लोग डिमांड करेंगे। किस चीज़ का प्रोडक्शन करना है तो डिपेंड करता है कि लोग किस चीज़ की डिमांड कर रहे हैं, एज सिंपल एज that. ठीक है, उसके बाद इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है ये लेबर इंटेंसिव होनी चाहिए कि कैपिटल इंटेंसिव होनी चाहिए, तो डिपेंड करता है कि कौन सी यहाँ पे चीप मिल रही है, क्योंकि एंटरप्रेन्योर जो है उसका एम क्या होता है, प्रॉफिट कमाना। ठीक है, तो हम देखेंगे कि लेबर यहाँ पे सस्ती मिल रही है कि हमें कैपिटल जो है वो सस्ता मिल रहा है, that means कि मशीनरी वगैरह जो है क्या वो हमें सस्ती मिल रही है, तो जो भी चीप होगा हम उसको प्रेफर करेंगे। ठीक है जी। अब यहाँ पे आपने बात नोटिस करी कि प्राइसेस भी मार्केट ने डिटरमाइन कर दिया, प्रोडक्शन भी मार्केट ने डिटरमाइन कर दिया, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है <clears throat> ठीक है ये भी मार्केट ने डिमांड यहाँ पे डिटरमाइन कर दिया। ठीक है, अब ये इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है इसको बहुत और भी दूसरे एंगल से आप इसको स्टडी कर सकते हो, कोई भी उसमें बुराई नहीं है, जो भी एंगल आपको सुटेबल लगता है उसके अकॉर्डिंगली इसको आप समझ सकते हो। ठीक है, अब ऐसे भी देख सकते हो कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जैसे किस चीज़ का हमें इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है उसको इंक्रीज़ करना चाहिए। लाइक हमें एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वहाँ पे हमें डेवलपमेंट की ज़्यादा आवश्यकता है, ठीक है, या फिर हमें इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है उसको ज़्यादा डेवलप करने की आवश्यकता है, या फिर टर्शरी सेक्टर जो है उसको डेवलप करने की आवश्यकता है। किसी भी एंगल से आप इसको समझ सकते हो। लेकिन पिछले वाला जो एग्जाम्पल था I think that is far much better than the next one. अब यहाँ पे एक बात आपने नोटिस करी होगी कि सब कुछ तो यहाँ पे डिटरमाइन कर दिया मार्केट ने, तो गवर्नमेंट का यहाँ पे क्या रोल है? देखिए गवर्नमेंट का रोल जो है वो बहुत मिनिमल होता है जब हम बात करते हैं Capitalism की। Capitalism में गवर्नमेंट का रोल जो होता है वो क्या होता है? उसका रोल होता है सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर जो है उसको मेंटेन किया जाए, कॉन्ट्रैक्ट जो है उसको इन्फोर्स किया जाए, ठीक है। तो ये जस्ट एक सिंपल बहुत ही लेमन लैंग्वेज में कैपिटलिस्टिक सिस्टम को आप इस तरीके से समझ सकते हो। अब इस आर्टिकल का जो मेन बॉडी है वो है कि इंडियन Capitalism जो है उसके लिए अभी क्या अपॉर्चुनिटीज़ आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। अब देखिए जब हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में कैसा इकोनॉमिक सिस्टम देखने को आपको मिलता है? इंडिया का जो इकोनॉमिक सिस्टम है it's a combination of socialism and capitalism. That means कि इंडिया में कुछ आपको मिक्स्ड इकोनॉमी जैसा इकोनॉमिक सिस्टम जो आपको देखने को मिलता है। That means कि यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर भी है, यहाँ पे सोशलिस्टिक सेक्टर जो है वो भी काम कर रहा है। That means कि गवर्नमेंट भी काम कर रही है। तो हम इंडिया के इकोनॉमिक सिस्टम जो कि मिक्स्ड इकोनॉमी है उसका एक पार्ट जो कि है Capitalism, तो वो जो एक पार्ट Capitalism है वहाँ पे आपको किस तरीके की अपॉर्चुनिटीज़ अभी देखने को मिल रही है उसको अभी चलिए हम देखते हैं कि इंडिया के कंटेक्स्ट में इंडियन Capitalism को अभी यहाँ पे क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ जो है अभी दिखाई दे रही हैं। देखिए सबसे पहली अपॉर्चुनिटी ये है कि जो हमारे एंटरप्रेन्योर हैं उनके लिए अभी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटीज़ है कि पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज जो है उसको परचेज कर सके। अब उसको परचेज कर सके इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि डिसइन्वेस्टमेंट की बात करी जा रही है, ठीक है। और आपने रिसेंट पास्ट में देखा होगा कि बहुत से ऐसे आपके पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स थी जिसका कि डिसइन्वेस्टमेंट कर दिया गया, ठीक है जी। तो <clears throat> कई बार डिसइन्वेस्टमेंट किया गया है, कई बार स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट किया गया। तो please let me know in the comment section what is the difference between disinvestment and strategic disinvestment, ठीक है। अब गवर्नमेंट भला क्यों डिसइन्वेस्टमेंट करना चाहती है? तो इसका रीज़न ये है कि गवर्नमेंट को चाहिए पैसा। अब क्योंकि गवर्नमेंट को पैसा चाहिए तो government can even provide public sector enterprises at low prices. तो हर हाल में हर सिचुएशन में आप देख रहे हो कि एंटरप्रेन्योर को अभी यहाँ पे बेनिफिट ही देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से आप कह सकते हो कि इंडियन Capitalism जो है उसके लिए यहाँ पे एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी जो है वो आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है जी। दूसरा अगर हम देखें एंटरप्रेन्योर को आज की डेट में लैंड जो है वो कम प्राइसेस पे मिल सकता है। इसका रीज़न क्या हो सकता है? इसका रीज़न ये है कि गवर्नमेंट पे भी बहुत प्रेशर है। प्रेशर किस चीज़ का है? जॉब कैसे प्रोवाइड किया जाए। तो अगर किसी तरीके से लो प्राइसेस में भी अगर लैंड जो है प्राइवेट सेक्टर जो है अगर उसको हम प्रोवाइड करवा देते हैं और उसका रिजल्ट ये देखने को मिलता है कि जॉब क्रिएशन हो रही है, तो यहाँ पे गवर्नमेंट जो है ये स्टेप लेने से नहीं डरेंगे, क्योंकि इन पे प्रेशर है कि किसी तरीके से जॉब जो है उसको क्रिएट किया जाए। और आज के डेट में अगर हम कोविड नाइन्टीन की बात करें, क्योंकि इससे रिलेटेड ही हमारा टॉपिक है, तो आज के डेट में एंटरप्रेन्योर्स जो है उनको चीप लेबर जो है वो मिल रही है। क्यों चीप लेबर मिल रही है? क्योंकि अधिकतर लोगों ने अपनी जॉब जो है वो गंवा दी है। अब आज के डेट में आप देखोगे कि मतलब लोग जो है वो काम करना चाहते हैं दरअसल, अब वो काम करना चाहते हैं, you can't even believe कि एक रफ डेटा आपको बता रहा हूँ कि मनरेगा का अगर पहले फिगर मान लीजिए दस करोड़ था ना पहले, तो आज के समय में बीस करोड़ लोग काम करना चाहते हैं। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि कोविड नाइन्टीन के चलते लोगों की नौकरियाँ जो हैं वो तो चली गई हैं, तो अब लोग जो है ना मतलब चीप प्राइसेस पे भी, चीप लेबर पे भी, वो चीप वेजेस पे भी वो काम करना चाहेंगे। पहले अगर वो दो सौ रुपये के लिए काम करते तो आज के टाइम में वो पचास रुपये में भी काम करने के लिए तैयार है, क्योंकि उनके पास काम ही नहीं है कोई। समझ रहे हो इस बात को? तो इसका बेनिफिट अल्टीमेटली किसको मिलेगा? एंटरप्रेन्योर को। और एंटरप्रेन्योर किस चीज़ पे बेस्ड है? प्रॉफिट पे। तो जहाँ जहाँ उसको प्रॉफिट दिखेगा वहाँ वहाँ उसकी एंट्री आपको पक्की दिखाई देगी। ठीक है, और इसके अलावा बात करें तो क्यों अपॉर्चुनिटीज़ अभी देखने को मिल रही है इंडियन Capitalism के कंटेक्स्ट में, तो एक कंटेक्स्ट आपका होता है फोर्स मेजर। ठीक है, तो ये फोर्स मेजर क्या होता है? फोर्स मेजर एक अनफोर्सिन, अनप्रिडिक्टेबल, अनकंट्रोलेबल इवेंट होता है। अब ये एक ऐसा इवेंट होता है जिस पे किसी ह्यूमन का कोई कंट्रोल नहीं होता है, that means कि this is unpredictable, और समटाइम इवन ये नेचुरल भी हो सकता है, मैन मेड भी हो सकता है। अब, अब मान लीजिए ऐसी कोई सिचुएशन आ गई, एक बहुत ही कैटेस्ट्रॉफिक सिचुएशन जो आपको देखने को मिल रही है, जैसे कि कोविड नाइन्टीन का है, तो इसका Capitalism से क्या लेना देना है? देखिए, Capitalism से इस तरीके से लेना देना है कि ये एक बेसिकली जब हम कंपनीज की बात करते हैं तो एक ये भी कॉन्ट्रैक्ट जो है, एक ये भी कॉन्ट्रैक्ट में क्लोज को इंक्लूड किया जाता है फोर्स मेजर करके। तो एक फोर्स मेजर करके क्लोज इंक्लूड किया जाता है जब कभी भी टर्म्स एंड अग्रीमेंट जो है वो जब अग्री किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि बैंक से ही आपने अगर मान लीजिए लोन ले लिया, ठीक है, तो लोन किस किस तरीके से, किस किस सर्कमस्टांसेस में, कितने टाइम पीरियड के पास के बाद आप वापस करोगे, वो आपको टर्म्स बदला दी जाएंगी। लेकिन उसके साथ एक और जो टर्म वहाँ पे क्लॉज जो है ऐड किया जाता है, जो लोन अग्रीमेंट था, कि फोर्स मेजर, that means कि कोई ऐसा अनफोर्सिन इवेंट आ जाता है जो कि अनप्रिडिक्टेबल था, ठीक है, वहाँ पे आप कुछ नहीं कर सकते, तो उस केस में क्या है, यहाँ पे कुछ यहाँ पे जो बेनिफिट है वो किसको प्रोवाइड किया जाता है, वो प्रोवाइड किया जाता है जो लोन लेता है, ठीक है। अब वो किस तरीके का बेनिफिट प्रोवाइड करवाया जाता है, removal of liability. That means कि जो यूजुअल नॉर्म्स जो थी, यूजुअल टर्म्स एंड कंडीशन जो थी लोन अग्रीमेंट के तहत जो सेट करी गई थी, उसमें यहाँ पे थोड़ी सी ढील बरती जाएगी। समझ रहे हो बात को? तो अब इसको हम कोरिलेट करके देखें अपने एंटरप्रेन्योर के साथ में, तो उसको तो बेनिफिट ही है कि अगर वो आज के समय में इस क्लॉज का बात करके अगर वो क्या कम रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है उस पर लोन वो ले सकता है, तो अगर वो इस तरीके से लोन ले सकता है तो वो स्वाभाविक सी बात है इन्वेस्ट फिर अपने बिजनेस में करेगा, और फिर इस तरीके से कैपिटलिस्टिक सिस्टम जो है उसका ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। और जब इस तरीके का ग्रोथ अगर आपको देखने को मिलता है, ठीक है, चाहे वो कोई भी सेक्टर हो, ठीक है, हम कोई भी इकोनॉमिक सिस्टम हो, तो अगर कोई भी एक इकोनॉमिक सिस्टम अगर आपका डेवलप होता है तो स्वाभाविक सी बात है आपकी इकॉनमी जो है वो ग्रो करेगी। और उसके बाद यहाँ पे एक और जो अपॉर्चुनिटीज़ हमें देखने को मिल रही है वो ये है कि अमेरिका और चाइना के बीच में जो ट्रेड वॉर चल रहा है, तो इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो ट्रेड वॉर चल रहा है उसका इंडिया को कैसे बेनिफिट होगा। अब देखिए ये रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज कर रहे हैं चाइना पे, चाइनीज़ कर रहे हैं अमेरिकन्स पे। अब इसका अल्टीमेट बेनिफिट होगा इंडिया को कैसे, क्योंकि अमेरिकन जो है अब इनको एक नया मार्केट चाहिए। चाइना में इंपोर्ट ड्यूटी जो है ये इंक्रीज़ किया जा रहा है, अमेरिकन चाइनीज़ प्रोडक्ट के इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो इंडिया को तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों ही सिचुएशन में बेनिफिट है। इंडिया के लिए अभी जो ये चाइना का मार्केट है वो भी इनके लिए ओपन है, और इंडिया के लिए अमेरिका का मार्केट भी ओपन है। और इंडिया मार्केट जो है, इंडियन मार्केट जो है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आ सकता है from America, from China. That means कि हर एंगल से अगर देखें तो ये आज के डेट में इंडिया को बेनिफिट ही मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात आज के टाइम में एक बहुत ही अच्छी बात जो है कि पिछले दस सालों में अगर हम बात करें तो फॉर the first time ऐसा हुआ कि एक बहुत बड़े क्वांटिटी में चाइना ने इंडिया से राइस इंपोर्ट किया। तो आप देख रहे हो कि कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन जो है इसका इंडिया को बेनिफिट ही देखने को मिल रहा है। और इसके अलावा एज यूजुअल मृणाल सर का जो ह्यूमर है वो दिखना तो चाहिए ही उनके इस आर्टिकल में। तो ये कहते हैं कि एक टेम्पररी अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो देखने को मिलेगी आपको मास्क, सैनिटाइज़र और इसेंशियल कमोडिटीज़ के मार्केट में। लेकिन एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पर आपको परमानेंट अपॉर्चुनिटी है वो भी देखने को मिल रहा है। तो ये कौन सा सेक्टर है? तो ये वो सेक्टर है जिसको कि आप मास्क सेक्टर जो है वो कह सकते हो, सैनिटाइज़र सेक्टर कह सकते हो, इसेंशियल कमोडिटीज़ कह सकते हो। ये तो वही बात होगी, टेम्प्रेरी और परमानेंट में फिर डिफरेंस क्या हुआ? डिफरेंस ये है कि इन सभी टर्म्स के सामने आप वर्ड जो है यूज़ कर दीजिए कुछ फैंसी वर्ड्स, ठीक है, जैसे कि आपने मास्क नहीं बेचना है, आपने बेचना है सेफ मास्क। सो मतलब एक कंपनी है वो इस तरीके से एडवर्टाइज कर रही है कि हमारा मास्क जो है ये बहुत सेफ़ है, हंड्रेड परसेंट सेफ है, आप इसको यूज़ करो, ठीक है। तो मतलब किसी ने नहीं भी खरीदना था वो भी खरीदेगा, समझ रहे हो बात को। इसके अलावा सैनिटाइज़र नहीं कहना आपने, सेफ सैनिटाइज़र, समझ रहे हो। फिर antibacterials, germs free sanitiser, antibacterial, germs free आपका आ, आ, मास्क, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप फैंसी वर्ड्स का इस्तेमाल करोगे तो वो सालों साल तक चलने वाला है। तो इस तरीके से यहाँ पे कुछ अपॉर्चुनिटीज जो है आपको कोविड नाइन्टीन में इंडिया के इंडिया के कैपिटलिज्म का जो आ, जब हम बात करते हैं तो उसके लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटी जो आपको देखने को मिल रही है। लेकिन एट the same time कुछ चैलेंजेस भी हैं। तो चैलेंजेस क्या देखने को मिल रहे हैं? सबसे पहला चैलेंज ये है कि जब हम कैपिटलिज्म की बात करते हैं तो कैपिटलिज्म जो है ये ट्राइब नहीं है, ये थ्राइव है, ये T H R I V वाला। तो इसको यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन की ज़रूरत है। तो कैपिटलिज्म जो है बेसिकली किस कंटेक्स्ट पे चलता है, ठीक है, इसका पिलर क्या है, इसका बेस क्या है? तो इसका बेस है कंज्यूमर्स। और आज की डेट की अगर हम बात करें तो ऑटोमोबाइल सेक्टर में आप देख रहे हो कि वहाँ के क्या हालात हैं। तो पहला चैलेंज तो ये है कि किसी तरीके से ये जो ऑटोमोबाइल वाला सेक्टर जो है यहाँ पे किसी तरीके से डिमांड जो है वो बढ़ाया जाए। अब देखिए अचानक से तो इस सेक्टर में हम डिमांड जो है वो नहीं बढ़ा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे चाहिए क्या कि इनडायरेक्टली गवर्नमेंट जो है इस सेक्टर की तरफ काम करे। इस सेक्टर की तरफ कैसे काम कर सकते हैं? दो यहाँ पे एस्पेक्ट हो सकते हैं। पहला एस्पेक्ट ये हो सकता है कि डायरेक्टली ऑटोमोबाइल सेक्टर जो है उसको कंसेशन जो है वो दी जाए। तो अगर उसको टैक्स रिलेटेड या फिर अलग अलग छत्तीस तरीके के जो भी इन पे रिस्ट्रिक्शन जो लगाई जाती हैं, अगर उसको थोड़ा सा कम कर दिया जाए तो शायद ये ऑटोमोबाइल सेक्टर है, इनके जो आइटम्स हैं जैसे, तो उनके प्राइसेस कम हो सकती हैं। ये एक पहला एस्पेक्ट हो सकता है। दूसरा ये हो सकता है कि डायरेक्टली जो कंज्यूमर्स हैं उस पर गवर्नमेंट एक्शन ले सकती है, टैक्स कंसेशन उनके कंटेक्स्ट में, फिस्कल स्टिमुलस, ठीक है। तो इस तरीके से अगर गवर्नमेंट इंटरवीन करती है तो फिर आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये वाला जो सेक्टर है आपका, यहाँ पे कुछ आपको रिवाइवल जो है वो देखने को मिलेगा और जिसकी आवश्यकता भी है, जो कि हम एक चैलेंज के रूप में अभी इसको हम देख रहे हैं। इसके अलावा आ, कुछ यहाँ पे आर्टिकल में लिखा था कि इंस्टेंसेस आपको देखने को मिले जहाँ पे गवर्नमेंट ने इंटरवेंशन किया, और गवर्नमेंट ने इंटरवेंशन करके क्या किया, प्राइस डिटरमाइन कर डाला। तो अभी हमने देखा कि कैपिटलिज्म की जो डेफिनेशन है वो ये कहती है कि प्राइस जो है वो डिटरमाइन करेगा मार्केट डिमांड एंड सप्लाई। तो यहाँ पे गवर्नमेंट कहाँ से आ गया? गवर्नमेंट का काम तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे लॉ इन्फोर्स करना है। तो देखिए इसका जवाब ये है सर कि India is not a pure capitalistic economy.
इंडिया एक मिक्स्ड इकॉनमी है, यहाँ पे सोशलिस्टिक एलिमेंट्स भी आपको देखने को मिलते हैं, तो इसलिए यहाँ पे पॉजिटिव तरीके से गवर्नमेंट इंटरवेंशन कर सकती है मार्केट में, ठीक है जी। चलिए उसके बाद एक चैलेंज अभी आपको देखने को ये मिल रहा है कि जो आपकी टैक्स अथॉरिटीज़ है nowadays they becoming very harsh. इसका रीज़न क्या है कि टैक्स कलेक्शन जो है ये बहुत कम है और वो एक रुपया भी छोड़ना नहीं चाहते हैं, और अगर किसी का एक रुपया भी पेंडिंग है तो उनको बहुत हैरेस किया जा रहा है आज के टाइम में, ठीक है। अब इसका रीज़न स्वाभाविक सी बात है कि कलेक्शन जो है रेवेन्यू का वो मतलब कि अप टू मार्क नहीं है, तो ये स्वाभाविक सा इसका रीज़न हो सकता है। तो इसके साथ ही एक बहुत ही अच्छा एक आर्टिकल था, उसके हम आ, समाप्ति पे आ चुके हैं। I hope कि लेक्चर आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। So thank you for watching, keep learning, keep growing. जय हिंद।